एक एक सफ़ेद बाल जड़ से काला होगा, दस गुना तेजी से बाल बढ़ने लगेंगे और बालों से जुड़ी हुई सारी दिक्कतें दूर हो जाएगी इस पावरफुल घरेलू देसी रेमेडी से। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, इसमें आपका एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा, होगा तो फ़ायदा ही होगा। साथ ही में यहाँ पे सब घर की चीज़ें हम यूज़ करने वाले, तो आप तुरंत ही इसे बना सकते हो। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, एंड तक ज़रूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो देखिए यहाँ पे पहले तो हमें करी लीव्स चाहिए, कड़ी पत्ता, फ्रेश कड़ी पत्ता लेना है। धो के अच्छे से इसे आ, कपड़े से ड्राई करके ले लीजिए, जिससे कि इसमें जो धूल मिट्टी हो या कुछ भी आ, बाहर के कण हो तो वो निकल जाए। और इसे साफ करके लेने के बाद देखिए इस तरीके से पत्ते हमें निकालने हैं। आप करी पत्ता अगर एक बार बालों में लगाओगे ना, अलग-अलग तरीके से इसे लगाया जाता है, तो एक बार किसी भी तरीके से आप इसे लगाओगे ना तो देखोगे इतना इंस्टेंट रिजल्ट आता है ना, देख के हैरान हो जाओगे। ये बालों से जुड़ी हुई सारी दिक्कतों को दूर करने में मदद करता है और साथ ही में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो जैसे आप खाने में भी इसका यूज़ कर सकते हो और बालों के ऊपर लगाने में भी, दोनों तरीके से बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो कड़ी पत्ता मैंने एक कटोरी भर के निकाल लिया है। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए खलबत्ता। चाहो तो आप इसे मिक्सी जार में भी कर सकते हो, पर ज़्यादा कुछ बारीक हमें पेस्ट नहीं बनाना है, तो मैं इसे थोड़ा दरदरा ही रखूँगी। तो खलबत्ते में दो चार बार कूट के बिल्कुल तैयार हो जाता है। और हाँ, आप ये वीडियो किस गाँव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कॉमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, शुरू में पत्तों को इस तरीके से अच्छे से तोड़ के इसके अंदर डाल दीजिए या फिर कूट के इसे थोड़ा सा दो तीन हिस्सों में कर दीजिए। ऐसा नहीं कि बिल्कुल यहाँ पे फाइन पेस्ट चाहिए, कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस पत्तों में से जो अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और हल्के से एक पत्ते दो टुकड़ों में हो जाए तो भी काम बन जाएगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने पत्तों को तैयार कर लिया है, पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। अब यहाँ पे जो अगली चीज़ यहाँ पे हमें चाहिए वो है सरसों, जो कि हाल मसालदानी में होती है, डेली हम यूज़ करते हैं। और सरसों का तेल बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, वैसे ही सरसों भी बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आप इसका यूज़ करोगे ना तो चौंक जाओगे इसके रिजल्ट देख के। बस यहाँ पे दो चम्मच के करीब सरसों लेनी है और उसे भी हम एक सरसों के दो टुकड़े हो जाए इतना इसको इस तरीके से थोड़ा सा कूटेंगे, दरदरा ही पीस लेंगे। जिससे कि क्या होता है ना, इसे अगर आप ऐसे ही लेते हो पूरा का पूरा तो थोड़ा बनने में टाइम लगता है, पर अगर इसे कूट के लेते हो तो ये जल्दी बन भी जाता है और इंस्टेंट रिजल्ट भी मिलता है। तो यहाँ पे हमने ले लिए है राई। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए काले तिल। काले तिल भी लगभग दो चम्मच के करीब यहाँ पे लेने हैं और काले तिल के भी बस दो टुकड़े हो जाए इतना हम इसे दरदरा पीसेंगे और कुछ ही सेकंड में ये हो जाता है। चाहो तो आप मिक्सी जार में डाल के भी ये प्रोसेस कर सकते हो। और हाँ, आप चैनल पे नए आए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो हमारा जो काले तिल है ना, वो भी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। सफ़ेद बालों को काला करने में मदद करता है। अगर आपके अभी बाल सफ़ेद होना शुरू हो चुके हैं तो आप तुरंत ही इसे लगाना शुरू कर दीजिए, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और बहुत ज़्यादा बाल सफ़ेद हो चुके हैं तो कुछ दिनों तक आपको इसका यूज़ करना पड़ेगा। पर जैसे अगर आपके बाल अभी सफ़ेद नहीं भी हुए हैं तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम में कभी भी बाल आपके सफ़ेद नहीं होंगे और बालों से जुड़ी हुई कोई भी दिक्कतें नहीं आएगी। इसके बाद यहाँ पे हमें लेना है मेथी दाना। मेथी दाना बालों को कवच की तरह काम करता है। अमृत की समान बालों के लिए मेथी दाना माना जाता है। मेथी दाने के भी बहुत सारे फायदे हैं, चाहो तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। इसे भी हमने दो चम्मच के करीब यूज़ किया है। इसके बाद यहाँ पे हमें चाहिए प्याज। प्याज यहाँ पे देखिए आपको मीडियम साइज़ का लेना है, चाहो तो आप ज़्यादा भी प्याज यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। प्याज का तेल आजकल मार्केट में आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा मिल रहा है, बालों के लिए अच्छा भी होता है, पर उसमें मिलावट होती है। पर अगर आप इसे घर पे बनाते हो ना तो आप देखोगे इसका बेस्ट रिजल्ट मिलता है, वो भी सस्ते में मस्त। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। प्याज को भी हम बारीक इस तरीके से कट करके लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें लेनी है कोई भी एक बर्तन, अगर लोहे का बर्तन है तो और भी अच्छा है। यहाँ पे मैंने लोहे का पैन लिया है, आप कढ़ाई या कोई भी बर्तन ले सकते हो। लोहे में करोगे तो और ज़्यादा इसका अच्छा रिजल्ट आता है। लोहे का बर्तन नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, किसी भी बर्तन में आप डाल दीजिए बेस oil, कोई भी यहाँ पे आप oil यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे कोकोनट oil यूज़ किया है। कोकोनट oil वैसे भी बालों के लिए अच्छा भी होता है, आसानी से मिल भी जाता है और सबको सूट भी करता है, तो कोकोनट oil आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद जैसे oil दो चम्मच के करीब oil डाला है, स्टार्टिंग में oil ज़्यादा नहीं डालना है। Oil जैसे ही हल्का सा गर्म हो जाए उसके अंदर हम डालेंगे पत्तों को, जो कि करी पत्ता हमने तोड़ के लिया था अच्छे से, तो करी पत्ता डाल के अच्छे से इसे थोड़ा सा आ, मिक्स करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे राई, जो कि हमने तैयार करके रखी हुई थी। इसके बाद काले तिल डालने हैं और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। बाकी oil भी इसमें जाएगा, पर कुछ देर बाद आपको डालना है, शुरू में ही सारा oil बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब यहाँ पे देखिए इसे अच्छे से इस तरीके से भून के लेने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे oil. Oil देखिए यहाँ पे क्या है ना, जैसे आपने दो दो चम्मच करके सारी चीज़ें ली, एक कटोरी भर के करी पत्ता लिया, तो oil जो है यहाँ पे दो कटोरी के करीब, दो कप के करीब यहाँ पे oil लेना है, जो कि बहुत अच्छा होता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये मेजरमेंट ज़्यादा कुछ आपको फिक्स लेने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने oil डाल दिया और थोड़ा सा oil मैं बाद में डालूंगी। तो oil डाल के हम अच्छे से इसे पकाएंगे। इसके बाद डालेंगे प्याज। और एक चीज़ इसमें डालनी बाकी है, वो हम लास्ट में डालेंगे। और ये सीक्वेंस थोड़ा सा ध्यान में रखिए, सारी चीज़ों को एक साथ ना डालें। अब यहाँ पे प्याज जो है ना वो हल्का सा इसमें भुन जाए, गर्म हो जाए, उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे मेथी दाना। मेथी दाना देखिए हल्का सा ये सब कुछ पक जाए उसके बाद ही मेथी दाने को डाल दीजिए। शुरू में डालोगे तो पूरा वो जल जाएगा और उसका कुछ फ़ायदा भी नहीं होगा। तो यहाँ पे जो oil है ना, बिल्कुल कोकोनट oil सफ़ेद होता है, ट्रांसपेरेंट, तो करी पत्ते की वजह से हल्का सा ग्रीनिश होने लगता है, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। अब यहाँ पे मैंने डाला है मेथी दाना। मेथी दाने को डाल के अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इस oil को आपको रोज़ रोज़ बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक बार बना के आप छः महीने तक इसका यूज़ कर सकते हो। पर बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो oil है ना वो ख़राब ना हो। और ख़राब होने के बहुत सारे रीज़न होते हैं, जैसे कि आप oil को अच्छे से बनाते नहीं हो, पकाते नहीं हो, क्योंकि बाहर का जो oil आप मार्केट से लाते हो उसे सही टेम्परेचर पे गर्म किया होता है। और यहाँ पे हमने जो oil बनाया है उसमें सारी नमी वाली चीज़ें डाली, पत्ते, प्याज, जिसमें पानी होता है, मॉइस्चर होता है। अगर वो मॉइस्चर ख़त्म ना हो तो oil जल्दी ख़राब हो सकता है। तो इसे हल्का सा हम गोल्डन ब्राउन करेंगे जिससे कि सारी नमी ख़त्म हो जाए। ये सारी चीज़ें क्रिस्पी सी होने लगती है। अगर आप इसे चलाते हो तभी आपको समझ आएगा कि अब इसमें से मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है और oil हमारा सही टेम्परेचर पे गर्म हो चुका है। तो बस यहाँ पे हल्का हल्का सा धुआं निकलने लगा है और ये सारी चीज़ें हल्की डार्क ब्राउन कलर की हो चुकी है। तो अब हम गैस को बंद करेंगे। तो देखिए गैस को अभी हमने बंद कर दिया है और ये जो oil है ना बन के तैयार हो चुका है। पर अब इसे कब, कहाँ, कैसे यूज़ करना है वो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़रूरी बात, ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो गर्म में ही हम इसे छानेंगे, क्योंकि जैसे ये ठंडा हो जाता है ना इसमें से सारी चीज़ें oil को सोख लेती है और पूरा oil हमें नहीं मिल पाता, वेस्ट होता है oil. तो गरम गरम में ही इस तरीके से हम इसे छान लेंगे। ये पैन बहुत ज़्यादा ऐसे बड़ा था, हैवी था, तो मैं इसे पलट के oil नहीं निकाल पा रही थी, तो चम्मच से धीरे धीरे करके मैं इससे oil निकाल लूँगी। तो देख सकते हो सारा oil मैंने निकाल लिया है और ऊपर का जो भी चीज़ें डाली थी उसमें से भी oil पूरा निकल चुका है, बिल्कुल भी oil वेस्ट नहीं होता है। तो दो कप के करीब oil यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, oil बहुत ज़्यादा गर्म है तो हल्का सा हम इसे ठंडा होने देंगे, गुनगुना होने देंगे, क्योंकि गर्म पानी, गर्म हवा, गर्म तेल कभी भी बालों के ऊपर नहीं लगाना चाहिए। उससे हमारे बालों की जो जड़ें हैं वो डैमेज हो जाती है और इससे बालों से जुड़ी हुई दिक्कतें होती हैं।
अब बारी आती है oil
कब कैसे लगाए बालों के ऊपर, तो देखिए रात में आप इस तरीके से बालों के ऊपर लगा के सुबह बालों को किसी भी सॉफ्ट शैम्पू से वॉश कर सकते हो, या फिर बाल धोने से दो घंटा पहले लगा लीजिए और बालों को वॉश कर दीजिए। बालों की जड़ों में, बालों के ऊपर अच्छे से इसे मसाज हल्की हल्की करते हुए लगाना है, बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.